नमस्कार दोस्तों, मैं santosh patel स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel digital bhandar पर। यदि आप computer में कुछ नया सीखना चाहते हैं, computer की शॉर्ट ट्रिक्स एंड टिप्स को सीखना चाहते हैं, किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए cpct के लिए computer के क्वेश्चन तैयार करना चाहते हैं, तो हमारे चैनल को subscribe करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं cpct exam के लिए कुछ Important Question को। मैंने पहले भी cpct exam के लिए कुछ Important Question की वीडियो अपने चैनल पर अपलोड करी है। यदि आपने अभी तक वह वीडियो नहीं देखी है तो चैनल की प्लेलिस्ट से आप सभी वीडियो को देख सकते हैं। आज की वीडियो का शुरुआत करते हैं, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। तो पहला क्वेश्चन हमसे एमएस एक्सेल से पूछा गया है। एमएस एक्सेल का बाय डिफॉल्ट व्यू होता है। जब आप एमएस एक्सेल को ओपन करते हैं तो वहां पर आपको एक वर्कबुक मिलती है। वर्कबुक मतलब होता है एमएस एक्सेल की फाइल, और उस वर्कबुक के अंदर एक आपको सीट मिलती है जिसे हम बोलते हैं work sheet. By default workbook का नाम होता है बुक वन और वर्कशीट का नाम होता है सीट वन। तो आपको जो सीट दिखाई जाती है, शो की जाती है, वह बाय डिफॉल्ट किस व्यू में होती है। एमएस एक्सेल की जो सीट होती है, वर्कशीट होती है, उसको अलग-अलग तरीके से शो करने के लिए एमएस एक्सेल मल्टीपल व्यू प्रदान करता है। तो आपसे पूछा गया है बाय डिफॉल्ट कौन सा व्यू होता है। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, normal view. जब आप एमएस एक्सेल को ओपन करते हैं तो एमएस एक्सेल की जो वर्कशीट होती है वह बाय डिफॉल्ट नॉर्मल व्यू में शो होती है। इस क्वेश्चन को हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं एक्सेल में। जब आप एमएस एक्सेल को ओपन करते हैं तो आपको बाय डिफॉल्ट एक वर्कबुक और एक वर्कशीट प्राप्त होती है। जो भी व्यू है आपकी वर्कशीट के, वो आप व्यू टैब में जाकर देख सकते हैं। तो बाय डिफॉल्ट जो हमारा व्यू सिलेक्ट होता है वो कौन सा होता है, नॉर्मल व्यू। इसके अलावा आप पेज ब्रेक प्रीव्यू यूज कर सकते हैं, पेज लेआउट व्यू यूज कर सकते हैं और कस्टम व्यू भी यूज कर सकते हैं। लेकिन क्वेश्चन में हमसे पूछा गया है कि बाय डिफॉल्ट कौन सा व्यू सिलेक्ट होता है। तो बाय डिफॉल्ट एक्सेल का कौन सा व्यू होता है, नॉर्मल व्यू। इस क्वेश्चन का आंसर है option number A, normal view. देखते हैं अगले क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है बैकअप फाइल का एक्सटेंशन होता है। जब भी आप अपने किसी ओरिजिनल फाइल का बैकअप तैयार करते हैं तो उस बैकअप फाइल का भी अपना एक एक्सटेंशन होता है। हर फाइल की तरह बैकअप फाइल का भी एक एक्सटेंशन होता है। तो हमसे पूछा गया है कि बैकअप फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है। बैकअप फाइल एक ऐसी फाइल होती है जो आपके डेटा को लॉस होने से बचाती है। यदि आपकी कोई ओरिजिनल फाइल है तो आप उसका बैकअप तैयार करके रख सकते हैं। किसी कारण से आपकी ओरिजिनल फाइल यदि डिलीट हो जाती है तो आप बैकअप फाइल की सहायता से डेटा को रिस्टोर भी कर सकते हैं। तो यहां पर हमसे पूछा गया है कि बैकअप फाइल का एक्सटेंशन क्या होता है। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C, dot B A K. Backup file जो बनती है उसका एक्सटेंशन होता है डॉट बी ए के। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number C, dot B A K. देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, एमएस एक्सेल में एक्टिव सेल का कंटेंट शो होता है। एक्टिव सेल क्या होता है, सबसे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए। जो एक्सेल की वर्कशीट होती है उसमें मल्टीपल सेल होते हैं, बहुत सारे सेल होते हैं। तो सभी सेल्स में से आपका कर्सर अभी जिस सेल पर होता है उस सेल को बोला जाता है active cell. MS Excel worksheet में जिस सीट, जिस सेल पर आपका अभी कर्सर है, जो सेल आपने सेलेक्ट करके रखा है उसे हम बोलते हैं एक्टिव सेल। एक्टिव सेल के अंदर जो भी टेक्स्ट आपने टाइप किया है वह कंटेंट कहलाता है। कंटेंट आपको कहां शो किया जाता है यह हमसे पूछा गया है। तो एमएस एक्सेल में एक्टिव सेल का कंटेंट कहां शो होता है? फुटर बार में, टूल बार में, टास्क बार में या फॉर्मूला बार में? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, formula bar में। एक्सेल वर्कशीट के ऊपर फॉर्मूला बार होता है। जब भी आप कोई फॉर्मूला या फंक्शन या कंटेंट टाइप करते हो तो वो आपको फॉर्मूला बार में दिखाई देता है। इसको हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं। ये हमारी एक्सेल की वर्कशीट है। फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे कोई एक टेक्स्ट टाइप कर रहा हूं, तो आप देख सकते हैं जो टेक्स्ट मैंने यहाँ टाइप किया वो मुझे इस सेल में तो दिखाई दे रहा है, साथ ही साथ यहाँ पर आपको फॉर्मूला बार में भी वो कंटेंट दिखाई देता है। जब भी आप किसी सेल पर कर्सर रखते हो तो उस सेल को कहा जाता है एक्टिव सेल, और एक्टिव सेल में आप जो भी कंटेंट टाइप करते हो, जो भी मैटर टाइप करते हो, वो आपको ऊपर फॉर्मूला बार में दिखाई देता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है formula bar, option number D. देखते हैं अगले क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, एक्सेल में डिफॉल्ट पेज ओरिएंटेशन होता है। एमएस एक्सेल का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जब भी आप एमएस एक्सेल में वर्कशीट तैयार करते हो तो वर्कशीट तो बहुत बड़ी होती है, मल्टीपल रो और कॉलम होते हैं, उसमें पेज आपको बाय डिफॉल्ट समझ में नहीं आता है। लेकिन जब हम उस सीट का प्रिंट आउट निकालते हैं तो हम एक प्रॉपर साइज का पेज यूज करते हैं, जैसे कि ए फोर, ए थ्री, लीगल। तो हमसे पूछा गया है कि जब हम प्रिंट आउट निकालेंगे तो बाय डिफॉल्ट प्रिंट आउट किस टाइप की ओरिएंटेशन पर निकलेगा। पेज ओरिएंटेशन दो प्रकार की होती है, एक होती है पोर्ट्रेट ओरिएंटेशन जो कि वर्टिकली होती है, लंबाई में आपका पेज प्रिंट होगा, और एक होती है लैंडस्केप जो कि हॉरिजॉन्टल पेज होता है जिसमें आपका पेज चौड़ाई में प्रिंट होता है। तो बाय डिफॉल्ट जो ओरिएंटेशन होती है वो होती है पोर्ट्रेट। जब भी आप किसी सॉफ्टवेयर में जैसे कि वर्ड एक्सेल में प्रिंट आउट देते हैं तो बाय डिफॉल्ट पेज की ओरिएंटेशन क्या होती है, पोर्ट्रेट। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी, पोर्ट्रेट। देखते हैं अपने अगले क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है, ब्लैंक आपके सिस्टम को हैकर्स से बचाता है। यदि आपके Computer में कोई हैकर या अटैकर छोटा मोटा अटैक करता है तो उसको बचाने के लिए आपके Computer में क्या होता है, ऐसी कौन सी डिवाइस या सॉफ्टवेयर होता है जो आपके Computer को हैकर से बचाता है? A firewall, B intruder, सी बैकअप या डी डिवाइस ड्राइवर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है फायरवॉल। हर Computer में ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ फायरवॉल दिया जाता है, जो कि आपके Computer में होने वाले किसी छोटे मोटे वायरस अटैक से सिक्योर करता है। फायरवॉल सिक्योरिटी प्रदान करता है, जिससे कि आपके Computer को कोई भी अनऑथराइज्ड एक्सेस नहीं कर सकता है। इस क्वेश्चन का सही आंसर है फायरवॉल, ऑप्शन नंबर ए। देखते हैं अगले क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन भी एक्सेल से लिया गया है। एमएस एक्सेल में सेम सेल में न्यू लाइन स्टार्ट करने की शॉर्टकट की है, यह शॉर्टकट है। आपने देखा होगा एक्सेल में मल्टीपल सेल होते हैं और आप हमेशा सेल में टाइप करते हैं कोई भी कंटेंट। जब आप Typing चालू करते हैं तो लेफ्ट साइड से टेक्स्ट टाइप होना चालू होता है, स्टार्ट होता है, और राइट साइड में टेक्स्ट टाइप होता जाता है। बट जब आपका टेक्स्ट सेल की साइज से बड़ा होता है तो मैटर सेल से बाहर चला जाता है। फिर आपको ऐसी कंडीशन में सेम सेल में दूसरी लाइन टाइप करनी होती है, एक सेल के अंदर मल्टीपल लाइन टाइप करनी होती है। तो हमसे पूछा गया है सेम सेल में न्यू लाइन कैसे स्टार्ट होती है, क्या उसकी शॉर्टकट की है। तो जब भी आपको एमएस एक्सेल के किसी सेल में न्यू लाइन स्टार्ट करनी हो तो उसकी शॉर्टकट की होती है alt plus enter, alt plus enter. इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, option number C sorry, alt enter, जो कि एमएस एक्सेल में आपको सेम सेल के अंदर एक नई लाइन स्टार्ट करने की सर्विस प्रोवाइड करती है। इसको हम प्रैक्टिकली देख सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल मुझे यहां पर लिखना है स्टूडेंट नेम, तो आप देख सकते हैं स्टूडेंट के बाद जो नेम है वो सेल से बाहर जा रहा है। यदि मुझे स्टूडेंट के बाद नेम को नेक्स्ट लाइन पर लाना है तो मैं यहाँ स्टूडेंट के बाद कर्सर को सेट करूंगा और ऑल्ट के साथ एंटर को प्रेस करूंगा, तो एक ही सेल के अंदर मैंने दो लाइनों का टेक्स्ट टाइप कर दिया है। यह ऑप्शन ऑल्ट प्लस एंटर से यूज किया जाता है। एक ही सेल के अंदर यदि आपको मल्टीपल लाइन टाइप करनी है तो उसकी शॉर्टकट की क्या होती है, ऑल्ट प्लस एंटर। देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है हाइपरलिंक के लिए। हाइपरलिंक इंसर्ट करने की शॉर्टकट है। सबसे पहले तो हमें यह पता होना चाहिए कि हाइपरलिंक क्या होती है। हाइपरलिंक एक ऐसा ऑप्शन है जिससे आप मल्टीपल फाइल्स को लिंक कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आपने एमएस वर्ड में तीन चार फाइल बनाकर रखी हैं, आप एक बार में एक ही फाइल को ओपन करके देख सकते हो। दूसरी फाइल को ओपन करना तो अलग से ओपन करना पड़ता है आपको। तो हाइपरलिंक आपको यह सुविधा देता है कि आप एक पेज से दूसरे पेज में जाने की लिंक तैयार कर सको, दूसरे पेज से तीसरे पेज में जाने की लिंक तैयार कर सको। मतलब यदि आपने अलग अलग मल्टीपल फाइल बनाई हैं, उन सभी को आपस में लिंक करने के लिए किसका यूज किया जाता है, हाइपरलिंक का यूज किया जाता है। जिस प्रकार से एक वेबसाइट में मल्टीपल वेब पेज होते हैं और सभी वेब पेज को हाइपरलिंक से लिंक कर दिया जाता है, उसी प्रकार से हम एमएस वर्ड, एमएस एक्सेल की मल्टीपल फाइल को भी आपस में लिंक कर सकते हैं, जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल के। यदि आप हाइपरलिंक को यूज करना चाहते हैं तो इसकी शॉर्टकट की होती है control plus K, option number B. MS Word में, एमएस एक्सेल में भी आप इस ऑप्शन को कंट्रोल के से यूज कर सकते हो। कंट्रोल के प्रेस करने पर इंसर्ट हाइपरलिंक की विंडो शो होती है, डायलॉग बॉक्स शो होता है, जिससे कि आप मल्टीपल फाइल को आपस में लिंक कर सकते हो। इस क्वेश्चन का सही आंसर है कंट्रोल प्लस के। देखते हैं अगले क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन एमएस वर्ड से पूछा गया है। एमएस वर्ड में 1.5 लाइन स्पेसिंग सेट करने की शॉर्टकट की है। यदि आप एमएस वर्ड में Typing कर रहे हैं तो दो लाइनों के बीच का, जैसे आप देख सकते हैं ये मैंने पहली लाइन टाइप करी, ये मैंने दूसरी लाइन टाइप करी, ये तीसरी लाइन टाइप करी, तो ये जो दो लाइनों के बीच में कुछ गैप होता है, स्पेस होता है, इसे बोला जाता है लाइन स्पेस। यदि यह स्पेस मुझे 1.5 सेट करना है, 1.5 लाइन सेट करना है, तो उसकी क्या शॉर्टकट की होती है? कंट्रोल 2, कंट्रोल 1, कंट्रोल 5 या कंट्रोल 3। तो यहां पर यदि आपको 1.5 लाइन का स्पेस सेट करना है तो उसका शॉर्टकट होता है कंट्रोल प्लस 5। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। इसको प्रैक्टिकली देखते हैं हम। यह मैं एमएस वर्ड में आ गया। एमएस वर्ड में मुझे इस पैराग्राफ में लाइन स्पेस को कम या ज्यादा करना है, तो मैं कंट्रोल के साथ 5 यूज करूंगा। आप देख सकते हैं लाइन स्पेस थोड़ा सा इंक्रीज हो गया है, 1.5 लाइन हो गया है। यदि मुझे लाइन स्पेस को कम करना है तो मैं कंट्रोल 1 का यूज करूंगा। कंट्रोल 1 से सिंगल लाइन स्पेस आता है, कंट्रोल 2 से डबल लाइन स्पेस आता है और कंट्रोल 5 से 1.5 लाइन स्पेस आता है। तो लाइन स्पेसिंग की तीन शॉर्टकट की एमएस वर्ड में चलती हैं। कंट्रोल 1 से सिंगल लाइन स्पेस, कंट्रोल 2 से डबल लाइन स्पेस और कंट्रोल 5 से 1.5 लाइन स्पेस। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर था वन पॉइंट कंट्रोल प्लस 5, जो कि 1.5 लाइन का स्पेस देता है। यदि आप कंट्रोल के साथ 1 का यूज करेंगे तो आपको सिंगल लाइन स्पेसिंग मिलेगी। यदि आप कंट्रोल के साथ 2 का यूज करेंगे तो डबल लाइन स्पेसिंग मिलेगी और यहां पर कंट्रोल 5 1.5 लाइन स्पेसिंग की शॉर्टकट की होती है। देखते हैं अगले क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, लॉजिकल क्वेश्चन है। यहां पर हमसे सीडी की थिकनेस पूछी गई है। जो सीडी होती है ऑप्टिकल डिस्क है एक, सीडी डीवीडी एक ऑप्टिकल डिस्क होती है। तो सीडी की जो थिकनेस है, मोटाई है, वो कितनी होती है? तो सबसे पहले तो आपको यह याद रखना है कि सीडी एक ऑप्टिकल डिस्क होती है। ऑप्टिकल डिस्क प्लास्टिक से बनी होती है, पॉलीकार्बोनेट से, और सीडी का फुल फॉर्म होता है compact disc. Compact disc, CD का फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट डिस्क। जो सीडी होती है उसमें 700 एमबी तक का डेटा स्टोर किया जा सकता है। सीडी में 700 एमबी तक का डेटा अपन स्टोर कर सकते हैं। और सीडी की जो थिकनेस होती है वो होती है 1.2 mm। मतलब इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए। एक ही क्वेश्चन के अंदर आपको तीन चार क्वेश्चन सीखने मिल गए। सीडी का फुल फॉर्म होता है कॉम्पैक्ट डिस्क, सीडी एक ऑप्टिकल डिस्क होती है, सीडी में 700 एमबी तक का डेटा स्टोर किया जा सकता है और सीडी की थिकनेस होती है 1.2 mm।
यह क्वेश्चन cpct पेपर से ही मैंने देखा है, उसी से इसको सेलेक्ट किया है। यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो पेपर में हर टाइप के क्वेश्चन आते हैं, इजी भी टफ भी। आपको हर टाइप के क्वेश्चन को तैयार करना है। एक क्वेश्चन के अंदर आपको दो तीन क्वेश्चन तैयार करने का मौका यहाँ पर मिल रहा है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए 1.2 mm। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन हमसे पूछा गया है यूएसबी से रिलेटेड। यूएसबी 3.1 को किस ईयर में बनाया गया था? यूएसबी क्या होता है पहले हमें यह पता होना चाहिए। यूएसबी का मतलब होता है यूनिवर्सल सीरियल बस। यूएसबी का फुल फॉर्म होता है universal serial bus. Universal serial bus. USB का फुल फॉर्म होता है यूनिवर्सल सीरियल बस, जो कि एक पोर्ट होता है। आपने देखा होगा आपकी जो पेन ड्राइव होती है, आपके मोबाइल का जो चार्जर होता है उसके साथ भी यूएसबी केबल होती है, कोई कीबोर्ड, माउस, सभी के साथ यूएसबी पोर्ट आता है। तो यूएसबी पोर्ट के कई वर्जन अभी तक मार्केट में आ चुके हैं। हमसे पूछा गया है कि यूएसबी 3.1 वर्जन को किस ईयर में बनाया गया था। तो इस क्वेश्चन के आंसर में आपको इस 3 को याद रखना है और 3 को देखकर यहां पर आपको मिल जाएगा 2013। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी 2013। जो यूएसबी 3.1 वर्जन है वो बनाया गया था सन 2013 में। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी। देखते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन को। Next question Java programming language से पूछा गया है। तो अब cpct में बेसिक क्वेश्चन के साथ साथ थोड़े से एडवांस लेवल के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, क्योंकि स्टार्टिंग में जो cpct का एग्जाम होता था वो 2 साल के लिए वैलिड था, फिर 4 साल किया गया उसको, अब 7 साल कर दिया गया है। तो बेसिक क्वेश्चन के साथ साथ कुछ एडवांस क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। आपको हर टाइप के क्वेश्चन को तैयार करना है। यहाँ पे हमसे जावा Programming का क्वेश्चन पूछा गया है कि जावा क्लास फाइल का एक्सटेंशन होता है। जब हम जावा में कोई भी प्रोग्राम बनाते हैं, Typing करते हैं, कोडिंग करते हैं, तो उस फाइल को सेव करते हैं और उस फाइल को जब रन किया जाता है, जावा के प्रोग्राम को जब रन किया जाता है, तब एक क्लास फाइल बनती है। तो उस क्लास फाइल का हमसे एक्सटेंशन पूछा गया है। जब आप जावा का प्रोग्राम बनाते हो और जावा का प्रोग्राम सेव करते हो तो उसका एक्सटेंशन होता है डॉट जावा। यदि आपसे जावा का एक्सटेंशन पूछा जाता है तो आपको बताना है डॉट जावा, लेकिन जावा की क्लास फाइल का एक्सटेंशन पूछा जाता है तो होता है डॉट क्लास। जब हम जावा का प्रोग्राम बनाते हैं, Programming करते हैं, कोडिंग करते हैं, तो ये होता है हाई लेवल लैंग्वेज में, फिर इसको लो लेवल लैंग्वेज में कन्वर्ट किया जाता है कंपाइल करके। तो जैसे ही प्रोग्राम को कंपाइल करते हैं, जावा प्रोग्राम के अलावा एक और फाइल तैयार हो जाती है और इस फाइल का एक्सटेंशन होता है डॉट क्लास। तो हमसे जावा की क्लास फाइल का एक्सटेंशन पूछा गया है जो होता है डॉट क्लास। इस क्वेश्चन का सही आंसर है डॉट क्लास। यदि आपसे जावा का एक्सटेंशन पूछा जाता है तो आपको डॉट जावा लगाना है, लेकिन यदि क्लास फाइल का एक्सटेंशन पूछा जाता है तो होता है डॉट क्लास।
देखते हैं अपने अगले क्वेश्चन को। यहाँ पे हमसे पूछा गया है निम्न में से कौन एक पोर्टेबल Computer का एग्जाम्पल है। यदि आपको यह पता है पोर्टेबल का मतलब क्या है तो आप इस क्वेश्चन का आंसर सही टिक कर सकते हो। पोर्टेबल का मतलब है एक ऐसा Computer आप जिसको कैरी कर सको, ले जा सको, अपने साथ कहीं भी ले जा सको, उसे हम क्या बोलते हैं, पोर्टेबल Computer. तो जो मिनी Computer है, मेनफ्रेम Computer है, डेस्कटॉप Computer है, ये फिक्स होते हैं। जबकि पीडीए जो होता है, PDA for example tablet, smartphone, mobile, उसको बोला जाता है पीडीए। यह एक पोर्टेबल Computer होता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर डी, पीडीए। और पीडीए का फुल फॉर्म भी आपको याद रखना है। पीडीए का फुल फॉर्म होता है पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट। आज की डेट में आपके साथ आपका पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट होता है स्मार्टफोन, मोबाइल फोन, वो भी एक पोर्टेबल Computer का एग्जाम्पल है। तो पोर्टेबल Computer एक ऐसा Computer होता है जिसको आप अपने साथ कैरी कर सकते हो। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D, PDA. Next question पूछा गया है एएलयू का फुल फॉर्म क्या होता है या एएलयू का फुल फॉर्म होता है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, बेसिक क्वेश्चन है। इसका आंसर मैक्सिमम यूजर्स को पता होगा। हमारे Computer में एएलयू का एक पार्ट होता है। एएलयू रिस्पॉन्सिबल होता है सभी प्रकार के अर्थमेटिक कैलकुलेशन के लिए, लॉजिकल कैलकुलेशन के लिए। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A, arithmetic logic unit. ALU का फुल फॉर्म होता है अर्थमेटिक लॉजिक यूनिट। इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number A. Next question Excel से पूछा गया है, एमएस एक्सेल में निम्न में से कौन सा ऑपरेटर इनइक्वालिटी मतलब असमानता को रिप्रेजेंट करता है। जब भी आप एक्सेल में कोई फॉर्मूला या फंक्शन लगाते हैं तो कई बार हमें कुछ वहां पर रिलेशन चेक करनी पड़ती हैं, जैसे कि less than, greater than, less than equal, greater than equal, जो कि चेक करती हैं कोई वैल्यू बड़ी है, बराबर है, छोटी है, तो ऑपरेटर का यूज करना होता है। जब भी आप एक्सेल में कोई कैलकुलेशन करते हैं, कंडीशन लगाते हैं, तो वहां पर मल्टीपल टाइप के ऑपरेटर यूज किए जाते हैं। तो हमसे पूछा गया है इनइक्वालिटी ऑपरेटर कौन सा होता है, असमानता वाला ऑपरेटर कौन सा होता है। यह ऑपरेटर आप देख सकते हो ग्रेटर देन इक्वल है, जो कि चेक करता है वैल्यू बड़ी है या बराबर है। यह लेस देन इक्वल है, जो चेक करता है वैल्यू छोटी या बराबर है। यह केवल ग्रेटर देन है, जो कि चेक करता है वैल्यू बड़ी है। यही इसका आंसर है option number D, inequality operator, मतलब कि यह चेक करता है वैल्यू बराबर नहीं है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है option number D. Next question email से पूछा गया है, जब आप ईमेल सेंड करते हैं तो ईमेल टाइप करते समय, ईमेल को तैयार करते समय ऐसी कौन सी लाइन होती है जो आपके पूरे ईमेल के कंटेंट को डिस्क्राइब कर देती है। जब भी आप ईमेल टाइप करते हो तो उसमें मल्टीपल फील्ड होती हैं, एक to, CC, BCC, subject line, signature line, message, multiple part से ईमेल बना होता है। तो हमसे यहां पूछा गया है कि ईमेल सेंड करते समय ब्लैंक लाइन मैसेज के कंटेंट को डिस्क्राइब करती है। ऑप्शन नंबर ए में टू है, बी में सब्जेक्ट है, सी में कंटेंट है और डी में सीसी है। तो जब भी आप कोई ईमेल टाइप करते हैं तो ईमेल का जो भी आपका एक पर्पस होता है उस पर्पस को डिस्क्राइब करता है ईमेल का सब्जेक्ट लाइन। कोई भी ईमेल जब तैयार किया जाता है तो ईमेल के अंदर जो भी डिस्क्रिप्शन है, जो भी डिटेल है, उससे मिलता जुलता एक सब्जेक्ट लाइन सेट किया जाता है, जिससे कि रिसीवर को यह पता चल जाए कि यह ईमेल किस पर्पस से भेजा गया है। तो ईमेल के कंटेंट को डिस्क्राइब कौन कर देता है, उसकी सब्जेक्ट लाइन। इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी। आज की वीडियो में हमने करीब 15 क्वेश्चन को डिस्कस किया है। यह सभी वही क्वेश्चन है जो पहले भी पेपर में पूछे जा चुके हैं। यदि आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।